Darboux Theorem. तो ये आप लोगों के एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आप लोगों को डायरेक्टली 15 मार्क्स में दे सकता है। और एक चीज़ आप लोगों को बता दें कि जो चैप्टर 1 से जो क्वेश्चंस आप लोगों का मैक्सिमम रहेगा वो थ्योरम से रहेगा ज़्यादा। Darboux Theorem नाम से ही पता चल रहा है, डरने वाला थ्योरम। मैक्सिमम बच्चे बहुत ज़्यादा इस थ्योरम से डरते हैं क्योंकि थोड़ा सा ये लंबा है, इसीलिए। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में Darboux Theorem को देखेंगे, लेकिन उससे पहले आप लोगों को एक काम करना है कि रोल्स थ्योरम जो बताया गया है उसको अच्छे से कंप्लीट होना चाहिए। अगर आप लोगों का कंप्लीट नहीं है तो ज़रूर से उसको कंप्लीट कर ले तभी इसको देखें, क्योंकि उसका पूरा का पूरा कंसेप्ट है ना यूज किया गया है। अगर किसी को वो थ्योरम पूरा पता है तो ये थ्योरम का आधा पार्ट आसानी से हो जाएगा और बाकी का आधा पार्ट मैं गारंटी लेता हूँ कि आप लोगों को याद हो जाएगा। बाकी का आगे का पार्ट आप लोग देखिएगा। तो देखिए सबसे पहले इसका स्टेटमेंट में आते हैं। यहाँ पे देखिए स्टेटमेंट बहुत ही सिंपल है, मात्र दो कंडीशन इसमें सेटिस्फाई करता है, मात्र दो कंडीशन। और यहाँ पे जो पहला पेज दिख रहा है ना, आप लोगों को पूरा का पूरा याद हो जाएगा एक बार बताने के बाद, अगर आप पीछे जितना भी बताया गया करते आए हैं तो। स्टेटमेंट में देखिए, if a function f of x is defined on close interval a b which satisfies the following condition. यहाँ पे दो कंडीशन Darboux Theorem में सेटिस्फाई करेगा, सिंपल सा है। पहला देखिएगा कि f of x is differentiable on close interval a b. F of x जो फंक्शन है वो डिफरेंशिएबल है क्लोज इंटरवल ए बी में। और दूसरा f dash a, f dash a and f dash b, मतलब कि ए पॉइंट पे जो फंक्शन का डेरिवेटिव होगा, ये जो फंक्शन है ना, इस फंक्शन का डेरिवेटिव ए पॉइंट पे जो होगा वो बी पॉइंट के डेरिवेटिव से अपोजिट होगा, मतलब अपोजिट साइन कहा, मतलब ये प्लस में होगा तो माइनस में, और अगर ये प्लस में हुआ तो ये माइनस में, सिंपल सा। Then there exist at least one point, तो इन दोनों के बीच में एक पॉइंट जरूर होगा। किस प्रकार से होगा कि वो ए बी के बीच में बिलोंग करेगा, such that f dash c is equal to zero. Rolle's theorem में यही कंडीशन था, इसीलिए आप लोगों को बोलें कि अगर आप लोगों का रॉल्स नहीं कंप्लीट है तो कंप्लीट कर लीजिए, तो ये आधा गेम कंप्लीट हो जाएगा आप लोगों के लिए, नहीं तो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होगा अगर वो कंप्लीट नहीं है तो। तो फिर आगे देखिए प्रूफ, Given that f of x is differentiable on a b close interval में, कहाँ से लिखे, स्टेटमेंट में दिया गया है पहला ही कंडीशन। अगर ये डिफरेंशिएबल है क्लोज इंटरवल ए बी में, तो हम लोग जानते हैं कि f of x is continuous हो जाएगा ए बी के अंदर क्लोज इंटरवल में। अब यहाँ पे देखिएगा कि सब क्लोज इंटरवल यूज किया जा रहा है, मैक्सिमम चीज़ें, ओपन यहाँ पे नहीं लिखिएगा। पहला डिफरेंशिएबल है, दूसरा कंटिन्यूअस हो जाएगा। तो फिर देखिए एक सिंपल सा चीज़ आप लोगों को बताते हैं, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। यहाँ पे एक नंबर लिखा गया फोर फाइव सिक्स सेवन एट। आप लोगों से पूछे कि इसमें अपर बॉन्ड कौन सा है, क्योंकि ये सेट में लिखा गया है इस प्रकार से, तो हम बोल सकते हैं कि अपर बॉन्ड, तो आप लोग बोलोगे यस ये होगा अपर बॉन्ड, ये है अपर बॉन्ड। और आप लोगों को अगर पूछे कि लोअर बॉन्ड कौन है इनमें, तो ये आप बोलोगे कि ये लोअर बॉन्ड है। सिंपल सा इसलिए बताया जा रहा है क्योंकि इसका एक यूज होगा अपर बॉन्ड का और लोअर बॉन्ड का। लेकिन आठ के बाद नंबर नहीं है क्या, है, नौ भी है, दस भी है, ग्यारह भी है, ये बढ़ते जाएगा, लेकिन इस बॉन्ड के अंदर नहीं है। लेकिन चार जो सबसे लोअर बॉन्ड है, मतलब इस नंबर में सबसे छोटा है, तो इससे छोटा भी तो नंबर है, है ऑब्वियस सी बात है। तो इसलिए ये सबसे लोअर तो है इसके अंदर, लेकिन इससे भी लो है, इसीलिए इसको बोला जाता है ग्रेटेस्ट। ये वर्ड ध्यान में रखिएगा, लोअर बॉन्ड तो है लेकिन ग्रेटेस्ट लोअर बॉन्ड है, मतलब इनसे भी छोटा है लेकिन इन सब में ये सबसे बड़ा है, इसीलिए इसको बोला जाता है ग्रेटेस्ट। समझ में आ गया होगा कि ये सबसे बड़ा है किन में, इन लोअर बॉन्ड में, और ये अपर बॉन्ड तो है, यहाँ तक तो क्लियर है, लेकिन इससे भी बड़ा है, ये है, ये है, ये है, तो ये लीस्ट अपर बॉन्ड है, मतलब कि अपर बॉन्ड तो है लेकिन सबसे छोटा वाला अपर बॉन्ड है, इससे बड़ा ये है, इससे बड़ा ये है, तो ये वर्ड यूज होगा, इसीलिए आप लोगों को बताया गया। एक है जी एल बी मतलब ग्रेटेस्ट लोअर बॉन्ड, और एक है लीस्ट अपर बॉन्ड। सिंपल से याद रख सकते हैं जिलेबी और एक लब, लब टाइप से याद रख सकते हैं लब, एक है लब और एक है जिलेबी। सिंपल सा मतलब है ये मैक्सिमम को रिप्रेजेंट कर रहा है, मतलब इसमें से सबसे बड़ा वाला वैल्यू तो इसी का नाम एक दे दिया गया लीस्ट अपर बाउंड, और इसको ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड मिनिमम वैल्यू को, वही ना है।
तो ये टर्म यहाँ पे यूज होगा। यहाँ से देखिए बाई मॉस्टेट्स थ्योरम, आप लोगों को मॉस्टेट्स थ्योरम क्या होता है बताया गया है। मॉस्टेट्स थ्योरम का सिंपल सा मतलब है कि ये एक मैक्सिमम वैल्यू देगा और मिनिमम वैल्यू देगा, बस। तो then by Mostett's theorem f of x attains it maximum and minimum value. Mostett's theorem के अनुसार से फंक्शन के पास एक मैक्सिमम वैल्यू होगा और मिनिमम वैल्यू होगा, उसी को अदर लैंग्वेज में लिख सकते हैं that is f of x attains its L U B, मतलब लोवेस्ट अपर बाउंड या फिर लीस्ट अपर बाउंड, जिसको मैक्सिमम वैल्यू को बताया जा रहा है। और इसी का एक और नाम दे गया है जिलेबी, ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड। तो इसका फुल फॉर्म भी नीचे बताया गया, lowest upper bound, greatest lower bound या फिर लीस्ट बाउंड। ये पहला वाला पेज में आप लोगों को कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। दो स्टेटमेंट था कंडीशन के अंदर, उसके बाद प्रूफ के अंदर डिफरेंशिएबल है तो कंटिन्यूअस होगा। मॉस्टेट्स थ्योरम के अनुसार से एक मैक्सिमम वैल्यू होता है, एक मिनिमम वैल्यू होता है, और मैक्सिमम का ही अलग नाम लीस्ट अपर बाउंड और मिनिमम का ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड, ये लिखा गया। अब आते हैं नेक्स्ट पेज में, और अपना माइंड को ना इधर उधर जाने मत दीजिएगा। अब असली गेम शुरू होता है इस थ्योरम का। हम लोगों को पता चल गया कि लीस्ट अपर बाउंड क्या होता है और ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड क्या होता है। कुछ नहीं है, ये मैक्सिमम वैल्यू और ये मिनिमम वैल्यू को रिप्रेजेंट करता है। अब देखिए लेट कैपिटल एम, जो लीस्ट अपर बाउंड था ना उसको हम लोग मान लिए, और लीस्ट अपर बाउंड आप लोगों को बताया गया कि अगर कहीं पे बॉन्ड दिया गया है इस प्रकार से, तो जो सबसे बड़ा वाला बॉन्ड होता है ना उसी को बोला जाता है लीस्ट अपर बाउंड, और ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड जो सबसे छोटा वाला होता है। तो जो एल यू बी है उसको कैपिटल एम माना गया, कैपिटल एम माना गया, small M G L B को माना गया, ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड। अपोजिट चलता है, ग्रेटेस्ट है मतलब स्मॉल, लीस्ट है मतलब capital of a function f x. इसका फिगर भी आप लोगों को बताया जाएगा, जो आप लोगों को एग्जाम में हाफ पेज में पूरा बड़ा करके छापना है। तो यहाँ से देखिए हम लोग ये माने कि कैपिटल एम है सो ये है, स्मॉल एम है वो ये है।
इसका मतलब आप लोगों को क्लियर हो गया। देन देयर एग्जिस्ट, तो यहाँ पर एग्जिस्ट करेगा क्या, सी एंड डी दो पॉइंट, क्योंकि दो वैल्यू माने हैं ना कैपिटल एम और स्मॉल एम, इसीलिए यहाँ पे एग्जिस्ट करेगा सी एंड डी, बिलोंग करेगा किसमें, ए बी के अंदर। ए बी क्या है आप लोगों को बताया जाएगा। ये देखिए ये जो फिगर है ना, यही फिगर आप लोगों को बनाना है। ए और बी के बीच में दो पॉइंट होगा, सी और डी, जो बिलोंग करेगा ए बी के बीच में, such that f of C is equal to capital M. एक पॉइंट सी होगा जो कैपिटल एम के बराबर होगा, मतलब कि f dash C is equal to capital M, ये यही बोला गया है। यहाँ पे समझिएगा कि ए और बी के बीच में एक ऐसा पॉइंट जरूर होगा जहाँ पर इस पॉइंट पे जब वैल्यू निकालेंगे ना तो वो कैपिटल एम देगा। कैपिटल एम क्या है, लीस्ट अपर बाउंड, मतलब सबसे बड़ा वाला वैल्यू। और इस फिगर में किया क्या गया है समझना है सिंपल सा। यहाँ पे एक्स वाई एक्सिस, सिंपल सा एक ग्राफ बना देना है ऐसे। यहाँ पे ए पॉइंट, यहाँ पे बी पॉइंट। ए पॉइंट है इसीलिए यहाँ पे फंक्शन क्या हो जाएगा, f of A. B point है एफ ऑफ बी, लेकिन यहाँ पे क्या दिया गया है, डेरिवेटिव, डेरिवेटिव दिया गया इस पॉइंट पे फंक्शन का डेरिवेटिव। क्यों? क्योंकि इसका स्टेटमेंट जब लिख रहे थे ना Darboux का, तो उसमें हम लोग यूज किए थे एफ डैश ए, दूसरा वाला statement, and f dash B derivative use किए थे, इसीलिए यहाँ पे यूज किए। अब देखिए ए पॉइंट पे ना फंक्शन है सो इंक्रीजिंग है, ध्यान दीजिएगा, और बी पॉइंट पे फंक्शन डिक्रीजिंग है। क्यों? क्योंकि अगर कोई ग्राफ ऐसे जाता है तो बोलते हैं इंक्रीजिंग, कोई ग्राफ ऐसे जाता है तो बोलते हैं डिक्रीजिंग। तो यहाँ पर वही तो है, ये ऐसे जा रहा है तो ये फंक्शन क्या है, इंक्रीजिंग है, मतलब इसको बोल सकते हैं ग्रेटर देन जीरो, ध्यान से समझिएगा। और ये नीचे आ रहा है मतलब फंक्शन डिक्रीजिंग है, और डिक्रीजिंग के लिए लेस देन जीरो, बस यही कंडीशन है। ऐसा फिगर बनाना है ए बी, आगे फिगर भी बताया जाएगा। और यहाँ पे एफ डैश सी मतलब फंक्शन ना इंक्रीजिंग है ना डिक्रीजिंग है, इसीलिए यहाँ पे एफ डैश सी को जीरो के बराबर बताया गया, और यही प्रूफ करना है। तो अभी तक हम लोग क्या देखें कि कैपिटल एम और स्मॉल एम को हम लोग माने, एल यू बी कुछ नहीं मैक्सिमम वैल्यू और ये मिनिमम वैल्यू, जिसका अलग नाम दिया ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड और ये लीस्ट अपर बाउंड। तो then there exist C and D A B के अंदर बिलोंग करेगा such that f dash C पे वैल्यू एम होगा जो सबसे बड़ा होगा, और एफ डैश डी पे एक ऐसा वैल्यू होगा जो सबसे छोटा होगा, सिंपल सा। इसको इक्वेशन वन मान लिए। यहाँ तक आप लोगों को क्लियर होना चाहिए, राइट। अब यहाँ से देखिए कि हम लोग देखें कि ये ए पॉइंट है, यहाँ पे फंक्शन इंक्रीजिंग था, तो एफ डैश ए क्या हो जाता है, इंक्रीजिंग का मतलब क्या, फंक्शन जो बड़ा है बढ़ते जा रहा है तो वो जीरो से बड़ा है। तो वही लिखा गया है कि suppose f dash a is increasing, और सपोज क्या हम लोग देख ही रहे हैं कि ए पॉइंट पे एफ डैश ए बड़ा है, तो वही लिखा गया कि f dash a is greater than zero and f dash b is less than zero, f dash b is less than zero. हम लोग माने हैं, लेकिन यहाँ फिगर में देख भी रहे हैं ऐसा है, फिगर में कंफ्यूज नहीं होना, ये इधर फिगर है ये, ठीक है। तो हम लोग क्या माने कि f dash a greater than zero और f dash b less than zero है, ये फिगर में ही दिया गया। अब हम लोग चलेंगे ले करके एफ डैश ए को, now f dash a greater than zero मतलब इंक्रीजिंग फंक्शन है। तो नेक्स्ट स्टेप समझिएगा, और अगर ये पॉइंट समझ गए तो इस थ्योरम का जो मेन कॉन्सेप्ट था वो यही लाइन में है, यहाँ से यही लाइन में है। तो इसको समझने से पहले हम लोग देखिए यहाँ तक ये क्लियर होना चाहिए कि ये ए है, ए पॉइंट पे फंक्शन का वैल्यू क्या है, एफ ऑफ ए, इसका डेरिवेटिव किए ये इंक्रीजिंग फंक्शन हुआ। अगर इसके आगे जाएंगे तो ए प्लस कुछ होगा, ए प्लस जीरो पॉइंट जीरो वन मान लेते हैं, इसके आगे जाएंगे तो जीरो पॉइंट जीरो होगा वन के बराबर। तो इसके आगे जो फंक्शन का वैल्यू होगा वो क्या है, देखिए तो इंक्रीजिंग है। इसके आगे जाएंगे फिर भी इंक्रीजिंग है, इसके आगे जाएंगे फंक्शन का वैल्यू इंक्रीजिंग है, मतलब ए के बाद भी जाइएगा ना तो फंक्शन का जो डेरिवेटिव होगा वो इंक्रीजिंग होगा। तो वही चीज़ को यहाँ पे लिखा गया। हम लोग नंबर में बताए कि ए से जीरो पॉइंट जीरो वन बढ़ेंगे, लेकिन यही जीरो पॉइंट जीरो वन को हम मान लें अगर डेल्टा, तो कोई दिक्कत है क्या? तो आप लोगों को डर लगने लगता है ये डेल्टा देख करके, लेकिन डरना नहीं है। डेल्टा हो या फिर गामा हो, यहाँ पे वही यूज किया गया कि एफ डैश ए अगर इंक्रीजिंग फंक्शन है, क्यों इंक्रीजिंग है, यहाँ तो दिख रहा है क्लियरली कि ये इंक्रीजिंग है, तो यहाँ पे एक पॉइंट जरूर होगा डेल्टा वन।
जो ग्रेटर होगा जीरो से, वही बताया गया, कुछ नहीं है। जो बोले ना कि ए से थोड़ा सा आगे जाएंगे तो जीरो पॉइंट जीरो वन से बढ़ेगा, तो वही बोला कि जीरो से बड़ा एक नंबर होगा डेल्टा वन। अब डेल्टा वन कोई नंबर होगा, यहाँ पे सैम्बल का यूज किया गया है जनरल में, ए से थोड़ा सा बड़ा नंबर जरूर होगा आगे जो जीरो से बड़ा होगा delta one, such that f of x greater than होगा किससे, एफ ऑफ ए से। मतलब कि यहाँ पे जो हम वैल्यू निकालेंगे फंक्शन का, मान लेते हैं यहाँ पे फंक्शन का वैल्यू एफ ऑफ एक्स, यहाँ पे फंक्शन का वैल्यू एफ ऑफ एक्स, तो ये जो एफ ऑफ एक्स होगा वो एफ ऑफ ए से बड़ा होगा कि नहीं। यहाँ पे अगर ए है और इधर हम बढ़ रहे हैं तो क्या होगा, ए प्लस डेल्टा, क्योंकि राइट साइड में जा रहे हैं तो प्लस डेल्टा हम लोग कर रहे हैं, तो यहाँ पे जो भी फंक्शन का वैल्यू होगा ना वो देखने से भी लग रहा है कि अगर ऐसे है तो यहाँ पे कोई फंक्शन का वैल्यू और यहाँ पे, तो ये ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ वाला बड़ा होगा। तो वही लिखा गया है कि there exist delta one greater than zero such that f of x greater than f of a for all x belongs to A and a plus delta one. इसको इक्वेशन टू मानेंगे। और सिमिलरली उसी प्रकार से एफ ऑफ बी मतलब dash b less than zero, क्यों ये वाला लेके चल रहे हैं, डिक्रीजिंग फंक्शन है, यहाँ से दिख भी रहा है डिक्रीजिंग फंक्शन। तो देयर एग्जिस्ट डेल्टा टू, यहाँ पे डेल्टा टू एक पॉइंट जरूर होगा ग्रेटर देन जीरो, मतलब same to same delta two भी एक नंबर है, मान लेते हैं जीरो दशमलव जीरो वन एक नंबर होगा, मतलब जीरो से बड़ा होगा, such that f of x is greater than f of b. Same condition यहाँ पर भी है कि एफ ऑफ बी से बड़ा होगा f of x for all. यहाँ पे देखिएगा बी माइनस डेल्टा टू और डैश बी, यहाँ पे ए में से डेल्टा वन को जोड़ा गया, यहाँ पे बी में से डेल्टा टू को घटाया गया, और इसलिए घटाया गया क्योंकि देखिए हम लोग इधर नहीं जा सकते, इधर जाएंगे तो, तो फंक्शन का वैल्यू बी पर जो है उससे तो कम हो जाएगा क्योंकि ये फंक्शन डिक्रीजिंग है, लेकिन मेरा एरिया तो इधर है ना, इधर, इधर हम ले सकते हैं, इधर ले ही नहीं सकते क्योंकि बी और ए तक ही फंक्शन डिफाइन किया गया है। समझ रहे हैं ना आप। फिगर को अच्छे से फिर से बनाते हैं, देखिए देखिएगा आप लोगों को फिगर सिंपल सा ऐसे बनाना है।
यहाँ ए यहाँ बी, यहाँ पे f of a greater than zero, क्यों? क्योंकि इंक्रीजिंग है। यहाँ पे बी है तो यहाँ पे एफ ऑफ बी, और यहाँ पे डैश लगा देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेस देन जीरो है। यहाँ पे कहीं पे सी पॉइंट रखेंगे, ठीक है, और यहाँ पे f dash c is equal to zero. तो हम लोगों को बी में ना आगे हम लोग नहीं बढ़ सकते क्योंकि इसका जो लिमिट है वो यहाँ से यहाँ तक है, तो इसीलिए हम लोग इधर आए हैं, बी में से कुछ डेल्टा टू को घटाएं हैं। और डेल्टा टू क्या है? डेल्टा टू कुछ नहीं है, जीरो दशमलव जीरो जीरो वन कुछ टाइप का नंबर है, ठीक है। तो अगर इसके इधर आएंगे ना तो यहाँ से देखिए फंक्शन तो डिक्रीजिंग है हम जान रहे हैं, लेकिन यहाँ पे फंक्शन जो बी पॉइंट पे है और जो बी माइनस डेल्टा टू पे है यहाँ पे, वो फंक्शन इंक्रीजिंग होगा। तो वही लिखा गया है कि एफ ऑफ एक्स पे जो फंक्शन होगा वो इंक्रीजिंग होगा, किससे? एफ ऑफ बी से। बस यहीं तक था मेन कॉन्सेप्ट। अब हम लोग दिखाएंगे कि जो सी पॉइंट है, सी पॉइंट पे सबसे बड़ा वैल्यू है, आप लोगों को बताया गया है कि कैपिटल एम जो वैल्यू है सी पॉइंट पे है। देखिए f of c capital M के बराबर है, तो हम लोग दिखाएंगे ना कि ये जो सी पॉइंट है वो ना ए के बराबर है, ये जो सी है ना यहाँ पे है और ना यहाँ पे है। हम लोग देख रहे हैं कि हाँ सी तो यहाँ पे है, लेकिन हम लोगों को मैथमेटिकली दिखा भी देना है, ठीक है। तो हम लोग मान लेंगे ना कि सी है सो यहाँ पे है, ए पॉइंट पे है, और एक बार मान लेंगे कि सी है सो बी पॉइंट पे, लेकिन एक्चुअल में सी कहाँ पे है? यहाँ पे है, लेकिन हम लोगों को दिखाना है कि सी है वो ना यहाँ पे है और ना यहाँ पे है, मतलब सी ना ए के बराबर है और ना बी के बराबर है, ये दिखाना है बस। उसके बाद हम लोगों का काम हो जाएगा। तो यहाँ से देखिए now we show that c is not equal to a and c is not equal to b. तो हम लोग इसका कॉन्ट्राडिक्शन मेथड यूज करेंगे कि हम लोग मान लेंगे ज़बरदस्ती कि ना सी है से ए के बराबर है, तब क्या होता है, समझे। तो यहाँ से देखिए if c is equal to a मान लिए, और दिया गया है क्या कि f dash a is greater than zero. कहाँ पे दिया गया है? फिगर में दिया गया, देखिए f dash a is greater than zero.
और इसको इसलिए माने हैं ना क्योंकि हम लोग इक्वेशन टू का यूज करेंगे, एफ ऑफ ए है इसलिए यहाँ पे हम लोग माने हैं कि अगर सी ए के बराबर है, एफ डैश ए इंक्रीजिंग है, देन फ्रॉम टू से, टू से हम लोग क्या लिख सकते हैं, हम लोग टू से क्या लिख सकते हैं, देखिए f of x greater than f of a है, ये लिख सकते हैं। तो वहाँ पे यही लिखा गया f of x is greater than f of c. अब आप लोग बोलेंगे कि यहाँ पे ए है और यहाँ पे तो सी लिखा गया है, तो देखिए ए को सी के बराबर माना गया, ए को सी के बराबर माना गया है, इसीलिए फ्रॉम टू से हम लोग ये लिख सकते थे एफ ऑफ ए, यही ना लिखा गया है टू में, देखिएगा f of x is greater than f of a, f of x is greater than f of a. तो ए का वैल्यू क्या है, सी के बराबर है, तो एफ ऑफ सी मान लिए ए के जगह पे, और दैट इज करके लिख सकते हैं f of x is greater than capital M, और कैपिटल एम का मतलब क्या है, ये एफ ऑफ सी के जगह पे एम लिखा गया है, मतलब सबसे बड़ा वाला वैल्यू। तो यहाँ से बोल रहा है कि एफ ऑफ एक्स है वो कैपिटल एम से भी बड़ा है, लेकिन फिगर में देखिएगा कैपिटल एम तो सबसे बड़ा है ना, लेकिन यहाँ पे बोल रहा है कि जो एफ ऑफ एक्स है वो कैपिटल एम से भी बड़ा है, जो हमारे इस बताए गए बात का कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है, विरोधाभास कर रहा है। ये लॉजिकल बात है, थोड़ा सा ना माइंड के ऊपर जोर देना पड़ेगा, समझ में आ जाएगा, क्योंकि आज तक आप लोगों का इस टाइप का क्वेश्चन से मुलाकात नहीं हुआ होगा, इसीलिए आप लोगों को लग रहा होगा कि क्या आ गया, लेकिन माइंड पे थोड़ा सा फोर्स दीजिएगा ना तो आप लोगों को क्लियर हो जाएगा कि बोल रहा है कि एफ ऑफ एक्स है सबसे बड़ा है एम से, ऐसा पॉसिबल ही नहीं हो सकता है, क्योंकि फिगर में दिख क्या रहा है, एम तो सबसे बड़ा है। तो इसीलिए हम लोग यहाँ से लिख देंगे कि विच कॉन्ट्राडिक्ट, जो हमारे बात का विरोधाभास कर रहा है, that maximum value is M, maximum value M है, इसका बात का गलत प्रमाण दे रहा है। इसीलिए हम लोग कह सकते हैं कि hence c is not equal to a, कि सी ए के बराबर नहीं है, जो हम लोग देख भी सकते हैं कि सी ए के बराबर नहीं है, सी तो अलग पोजीशन पे है, मतलब ए से बड़ा है और बी से पहले है। इसी प्रकार से हम लोग ये भी प्रूव कर देंगे कि c is not equal to b. तो हम लोग इतना लिखने के जगह similarly we can say that c is not equal to b लिख देंगे, क्लियर। तो similarly from three c is not equal to b, ये क्लियर हो गया, राइट।
थोड़ा सा अपने माइंड को ना शांत रखिएगा ना तो समझ में आ रहा होगा। अब आप लोगों को जो फिगर बनाना है यहाँ पे इसी प्रकार से फिगर बना देना है। X Y axis, A point है, बी पॉइंट है, ए पॉइंट है, f dash a greater than zero. क्यों? क्योंकि इंक्रीजिंग फंक्शन है। क्यों? क्योंकि डिक्रीजिंग फंक्शन है, इसलिए लेस देन जीरो। यहाँ पे सी पॉइंट है, सी पॉइंट पे एफ ऑफ सी एम के बराबर है। किसके बराबर है? एम के बराबर है। एम क्या है? एल यू बी, आप लोगों को बताया भी गया है उधर। एल यू बी मतलब लीस्ट अपर बाउंड, मतलब इसका नाम है मैक्सिमम। ये लीस्ट अपर बाउंड एक स्टैंडर्ड नाम दे देता है। इसको कभी-कभी सुप्रीमम वैल्यू भी बोला जाता है, तो वो उतना कंफ्यूज नहीं होना है। सिंपल से ये सब भी कंफ्यूज नहीं होना है, फिगर देखना है सिंपल तरीके से। और इसके पहले आप ये भी लिख सकते हैं f dash c is equal to zero. ये नहीं होगा क्या, क्योंकि यहाँ पे फंक्शन ना इंक्रीजिंग है ना डिक्रीजिंग है, इसीलिए यहाँ पर इसके फिगर में पहले ये लिखा गया था, तो ये क्लियर होगा। यहाँ पे क्या लिखा गया, सी माइनस एच, मतलब सी से थोड़ा सा छोटा सा वैल्यू इधर कहीं होगा, और सी प्लस एच मतलब सी से थोड़ा सा छोटा सा वैल्यू आगे कहीं होगा। वही लिखा गया है कि इधर कहीं वैल्यू सी प्लस एच होगा और यहाँ पे सी माइनस एच होगा। क्लियर है? अब यहाँ से हम लोग क्या कह सकते हैं कि हम लोग क्या दिखाएं कि सी, हम लोग दिखाएं कि जो सी है ना, ना ए के बराबर है और ना सी है वो बी के बराबर है। सी ना ए के बराबर है ना सी बी के बराबर है। तो हम लोगों को दिख क्या रहा है कि सी है वो ए से बड़ा है लेकिन बी से छोटा है। वही लिखा गया है कि thus we have, thus we have C is greater than A and less than B. C है वो ए से बड़ा है और बी से छोटा है। दैट इज सी बिलोंग कर रहा है ए और बी के बीच में। दिख तो रहा है कि सी है सी और बी के बीच में तो रखा हुआ है। अब थोड़ा सा इस चीज़ को समझिएगा, आगे हम लोग यूज करेंगे। देखिए दो है सो एक से बड़ा है और तीन है वो दो से बड़ा है, एक से बड़ा दो और दो से बड़ा तीन। तो क्या दो से पहले कोई ऐसा नंबर है और एक से बड़ा कोई ऐसा नंबर है जो इसके बीच में घुस सकता है, और दो से बड़ा कोई और तीन से छोटा कोई नंबर है जो इसके बीच में घुस सकता है? तो ज़रूर कोई नंबर होगा जो दो और एक के बीच में भी हम लोग लिख सकते हैं। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, अगर जीरो दशमलव जीरो वन कोई नंबर ले लें तो यहाँ से लिख सकते हैं एक से तो बड़ा होगा, दो में से घटा देंगे जीरो दशमलव जीरो वन को, और यहाँ से दो को उसी प्रकार से, और अगर दो में से जोड़ भी देंगे जीरो दशमलव जीरो वन और तीन को इसी प्रकार से, तो देखिए एक से बड़ा दो और दो से बड़ा तीन था, तो हम लोग लिखे एक दो और तीन, लेकिन इसके बीच में भी एक नंबर घुसा दिए। हम लोग लिख सकते हैं क्योंकि दो में से कोई छोटा सा नंबर घटाएंगे ना तो वो वन से बड़ा ही रहेगा, और दो में कोई छोटा सा नंबर जोड़ेंगे भी तो वो तीन से छोटा ही होगा और दो से बड़ा ही होगा। तो ये कॉन्सेप्ट हम लोग यूज करेंगे। आप लोगों को लग रहा होगा कि बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है, लंबा नहीं है, ये लास्ट स्टेप है। तो देखिए देयर एग्जिस्ट सम वैल्यू, यहाँ तक तो क्लियर है कि सी है सो ए से बड़ा और बी से छोटा है, तो इस सबके बीच में एक एच होगा जो बड़ा होगा जीरो से। अब मान लीजिए कि एच का वैल्यू जीरो दशमलव जीरो वन है, कभी भी एच नेगेटिव नहीं होगा, मतलब एच का वैल्यू कोई जीरो दशमलव जीरो वन होगा। सच दैट हम लोग लिख सकते हैं कि ए से बड़ा होगा सी माइनस एच, मतलब जीरो दशमलव जीरो वन, वही नंबर वाला सिस्टम जीरो दशमलव जीरो वन। यही चीज़ को लिखा गया कि सी और ए के बीच में सी में से एच को घटाया गया और सी और बी के बीच में सी प्लस एच को घुसाया गया, जैसा कि ये कॉन्सेप्ट बताया गया था। ये नंबर का है और ये वेरिएबल का है, इसमें बच्चे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यहाँ से फिर हम लोग कह सकते हैं कि एंड एफ ऑफ एक्स कुछ भी हो वो हमेशा छोटा होगा एफ ऑफ सी से। क्यों? क्योंकि एफ ऑफ सी सबसे बड़ा नंबर है for all x belongs to A B. यहाँ तक हो गया ना, थ्योरम यहीं तक था। लेकिन अब हम लोग यूज करेंगे रोल्स थ्योरम, इसलिए बोले थे कि रोल्स थ्योरम को डी टू छाप देना है। रोल्स थ्योरम में दो केस था, उसका सेकेंड वाला केस था ना, उसको छापना है, यहाँ पे काम हो जाएगा। अब फिगर से यहाँ से देख लेते हैं कि ये हुआ कैसे। एफ ऑफ सी सबसे बड़ा है वो बताया, एफ ऑफ सी सबसे बड़ा है वो तो दिख भी रहा है, और एम का मतलब क्या, सबसे बड़ा वाला वैल्यू हम लोग माने भी हैं, तो वही लिखा गया। अब हम लोग क्या करेंगे कि रोल्स थ्योरम हम लोग पढ़ें, उसका दूसरा वाला कंडीशन हम लोग जानते हैं कि अगर ये है ए है, ये क्लियर, ए से थोड़ा सा बड़ा है क्या, सी माइनस एच, तो यहाँ पे फंक्शन का वैल्यू क्या हो जाएगा, f of c minus h, और यहाँ से फंक्शन का वैल्यू हो जाएगा f of c plus h, यहाँ पे कहें।
तो हम लोग देख क्या रहे हैं कि c माइनस एच ये और c प्लस एच दोनों एफ ऑफ सी से क्या है, छोटा है, है ना छोटा। तो हम लोग इसमें से इसको घटाएंगे, छोटा में से बड़ा को घटाएंगे, और यहाँ से ये भी छोटा है इससे, तो छोटा में से बड़ा को घटाएंगे, तो दोनों नेगेटिव देगा। और अगर रोल्स थ्योरम आप लोग नहीं किए हैं ना तो कर लीजिए, यहाँ के बाद पूरा रोल्स थ्योरम यूज किया गया है, पूरा का पूरा ना रोल्स थ्योरम यूज किया गया है। और अगर आप लोगों का रोल्स क्लियर है तो Darboux का डर खत्म। तो वहाँ से यही कॉन्सेप्ट ये लगाना है कि इसमें से इसको घटाएंगे और इसमें से इसको घटाएंगे तो दोनों नेगेटिव देगा। तो अब देखिए पूरा का डी टू छापना है Rolle's, f of c minus h figure में दिया गया है, और एफ ऑफ सी इसमें घटाना है, f of c plus h minus f of c घटाएंगे तो ऑलवेज नेगेटिव होगा। तो ऑलवेज नेगेटिव होगा तो उसको हम आगे स्टेप में फिर से लिख सकते हैं कि ये अगर नेगेटिव होगा मतलब लेस देन जीरो होगा, नेगेटिव का मतलब क्या, जो जीरो से कम होता है। तो यहाँ से वही आगे लिखा गया है कि f of c minus h minus f of c negative है मतलब less than zero, f of c plus h minus f of c less than equal to zero. यहाँ से हम लोग माइनस एच है ना, देखिए माइनस एच, तो यहाँ पे माइनस एच से डिवाइड करेंगे और यहाँ पे प्लस एच है ना, इसीलिए प्लस एच से डिवाइड करेंगे। क्यों करेंगे आगे बताते हैं, ताकि हम लोग जो प्रूव करना है वो प्रूव कर सकें। जहाँ पे दिख जाएगा माइनस एच, माइनस एच से डिवाइड करेंगे और यहाँ प्लस एच से। तो ये पहले से तो नेगेटिव था, कोई नंबर पहले से नेगेटिव था माइनस चार, और नीचे में हम डिवाइड कर देंगे माइनस एच से, तो माइनस माइनस कट जाएगा, मतलब क्या बचेगा चार बटा एच प्लस हो जाएगा, और प्लस एच मतलब फोर अपॉन एच का मतलब ग्रेटर देन जीरो। वही लिखा गया, सैम्बल यहाँ पे बदल जाएगा क्योंकि ये पॉजिटिव हो जाएगा, एंड यहाँ पे प्लस एच से किया गया। तो देखिए पहले से कोई नंबर नेगेटिव है, इसमें पॉजिटिव से डिवाइड करेंगे तो फिर भी तो नेगेटिव ही रहेगा, तो इसीलिए यहाँ पे सैम्बल का चेंजिंग नहीं होगा। अब लिमिट लेंगे एच is tending to zero, जैसे लिमिट लेंगे ना तो यहाँ पे लिमिट लेंगे, यहाँ पे तो जीरो का जीरो ही रहेगा, यहाँ पे लिमिट लेंगे, यहाँ पे जीरो का जीरो रहेगा, तो इसमें सिर्फ लिमिट लिया गया। और इसी का मतलब क्या होता है पता है, limit h is tending to zero f of c minus h minus f of c minus h, ये लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव को बताता है, left hand derivative at c.
और ये वाला value right hand derivative at c बताता है। तो इस पूरे का मतलब left hand derivative at c greater than equal to zero, right hand derivative at c less than equal to zero. अब देखिए left hand derivative right hand derivative दोनों में एक चीज़ कॉमन है, equal to zero, equal to zero. तो हम लोग आगे लिखेंगे चूंकि f of x is differentiable on a b, क्योंकि एफ ऑफ एक्स है वो डिफरेंशिएबल है ए बी में, क्यों? क्योंकि दिया गया है, इसीलिए हम लोग लिख सकते हैं कि L of f dash c is equal to R of f dash c कहाँ पे इक्वल है, जीरो पॉइंट पे। यहाँ से हम लोगों को देखने को मिल रहा है ना, जीरो जीरो दोनों में कॉमन है। तो इसका ये मतलब हुआ कि एफ ऑफ डैश सी और एफ डैश सी दोनों बराबर होगा जीरो पे। तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं f dash c is equal to zero, और यहाँ से hence Darboux theorem is proof. अब इसको आप लोग समझ गए होंगे, फिर भी आप लोगों को एक दो तीन चार पाँच बार प्रैक्टिस करना होगा, तभी आपके डीएनए का हर एक बॉडी पार्ट्स में चला जाएगा। तो फिर से देखते हैं कि ये जो लास्ट का कॉन्सेप्ट पढ़े वो पूरा रोल्स था एक पेज, जो स्टार्टिंग का एक पेज पढ़े ये पूरा तरीके से आप लोगों को क्लियर होगा यहाँ तक। मेन जो आप लोगों को समझना है वो इस पेज में समझना है, ये पूरा पेज। बाकी इसके बाद वाला तो आप लोगों को फिगर बनाना है, काम हो जाएगा। तो आप लोगों को बहुत ही अच्छे तरीके से बताया गया, आप लोग एक बार और अच्छे से देख लीजिए ताकि क्लैरिटी और भी अच्छे से हो जाए, क्योंकि सिर्फ देखने से नहीं होगा, आपको माइंड को फोर्स करना पड़ेगा ऐसा क्यों हुआ, कैसे हो रहा है। Otherwise you have second option that you can learn all these things, और उतना ज़्यादा डिफिकल्ट कुछ नहीं है जितना आपके माइंड का पोटेंशियल है ना, इसमें कुछ जान ही नहीं है, आप आसानी से लर्न कर सकते हो। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू। इसको कर लीजिएगा।